जी, किसी का कोई भी क्वेश्चन है you can ask. आप क्वेश्चन पूछेंगे, मैं यहाँ पे लाइव आपको आंसर देने वाला हूँ और हमारी टीम जो है वो चैट के अंदर आपको बाद में भी आंसर देगी अगर आपका कोई क्वेश्चन हमसे मिस हो जाता है। Let's start asking questions. जी, मैंने स्लो मोड भी ऑन कर दिया ताकि जो मेरे पास क्वेश्चन आए वो बड़े मंजे हुए क्वेश्चंस आए। Let's see कौन से क्वेश्चंस हमारे पास आ रहे हैं। ये जनाब मेरे पास आपकी जो चैट है वो यहाँ पे पड़ी है आपके सामने और मैं यहाँ से आपको क्वेश्चंस पढ़ पढ़ के उनके आंसर्स देने वाला हूँ। Let's see कि कौन से क्वेश्चन मेरे सामने आ रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत तेज़ क्वेश्चन गुजर रहे हैं। How old are you, ये क्वेश्चन का मैं आंसर नहीं देता होता, मैं काफ़ी बूढ़ा हूँ और काफ़ी जवान भी हूँ, दोनों तरफ से चल रहा है काम। रजिस्ट्रेशन कहाँ ओपन है? डिस्क्रिप्शन में लिंक है। Where to send the assignment, assignment आपने अभी अभी तक की जो मैंने बताई है कमेंट सेक्शन में लिखनी है। उसके बाद आपको डिस्कॉर्ड का एक सर्वर मिलेगा, डिस्कॉर्ड का चैनल मिलेगा, वहाँ पे आपने असाइनमेंट डायरेक्टली भेजनी है। असाइनमेंट का एक प्रॉपर हमारे पास ग्रुप है, वहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है। वेयर टू सेंड असाइनमेंट मैंने डिस्कॉर्ड का सर्वर आपको बता दिया हुआ है, आप वहाँ पे भेज सकते हैं। और जो असाइनमेंट मैंने आपको बताई है वो आपने चैट के अंदर लिखनी है, आज के असाइनमेंट को भेजने वाली नहीं है। अच्छा, अगर सब कुछ बेसिक से स्टार्ट होगा तो python ka chilla करने का क्या फ़ायदा है? सब कुछ बेसिक से मैंने कब कहा कि स्टार्ट होने वाला है? मैंने ये बोला है कि उसका तीस परसेंट आप कर लेंगे तो उसमें मैंने बेसिक कोडिंग कवर करवाई हुई है, that is not basic जहाँ से मैं स्टार्ट करवा रहा हूँ। तो बेसिक से स्टार्ट करने के लिए आपको python ka chilla जो थर्टी परसेंट है उसका वो करना पड़ेगा। पेड कोर्स में डिस्काउंट क्यों नहीं है जनाबे वाला? ये सभी के लिए इक्वल रूल है और पेड कोर्स की ऑलरेडी सीट्स हमारे पास तकरीबन कंप्लीट हो चुकी हैं, इस वजह से पेड कोर्स के अंदर कोई भी डिस्काउंट नहीं है। पेड से मुराद ये है कि हफ्ते में तीन दिन मैं उन लोगों से मीटिंग करूँगा जो हमारे साथ पेड कोर्स के अंदर हैं, यानी कि इसी कोर्स के अंदर वो जूम की मीटिंग के एक्स्ट्रा हमें हम चार्ज कर रहे हैं, वो हमें पे कर रहे हैं और उनको हम proper one to one Zoom के सेशन के अंदर आंसर करेंगे और उनको प्रोजेक्ट्स वहाँ पर देंगे। ठीक है।
कॉपी पेस्ट ना मारें जनाब, कोई भी क्वेश्चन पूछें। Data analysis, data science क्या होता है, इसके बारे में प्रॉपर हम बात करेंगे। अभी तक के लिए आपको कोर्स का इंट्रो करवाया, कल से आप देखेंगे प्रॉपर हमारे लेक्चर स्टार्ट होने वाले हैं, तो इसमें सारी चीज़ें कवर होंगी। लाइव अगर कोई नहीं अटेंड कर सकता इट्स अप टू यू, लेकिन आप लाइव नहीं कर सकते तो रात को लेट अगर काम से आते हैं तो तब देख लें लेक्चर, लेकिन आने वाले दिन से पहले पहले असाइनमेंट कंप्लीट कर लें। चाइना में इस वक्त रात के एक बज रहे हैं, बिल्कुल बज रहे हैं, और इसी वजह से हमने टाइम ये रखा हुआ है। आप, आपके पास तो चलो रात के एक बज रहे हैं, जो यूएस में बैठे हुए हैं ज़रा वो चैट में बताएंगे कि सुबह के कितने बज रहे हैं। सो हमारे पास दुनिया भर से पूरे के पूरे स्टूडेंट्स हैं, so don't worry about that, just learn and do your job. Paid courses के चार्जेस वगैरह डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उसमें सब कुछ बताया हुआ है। Data science या वेब डेवलपमेंट कौन सी चीज़ बेस्ट है? भाईजान वेब डेवलपमेंट अगर आप किसी के लिए कर रहे हैं तो उससे बेहतर है data science सीख के खुद के लिए करें और पीछे डेटा भी लिंक करना स्टार्ट करें। फ्लास्क, जेंगो या आपके पास जो फास्ट एपीआई है उनके थ्रू ये काम होते हैं जो इंशाल्लाह इस कोर्स का पार्ट है और आप उसमें सीखेंगे। गिटहब स्टूडेंट, गिटहब की जो रजिस्ट्रेशन है, आपको अगर आप टीचर नहीं हैं और स्टूडेंट नहीं है, you don't need to worry about anything. आपके पास जो भी है, मतलब कोई भी ईमेल है, आप उससे भी रजिस्टर करवा सकते हैं। You don't need to have a teacher और student developer pack, so go for it, register करवाएं और उसकी आईडी बनाएं। रिसर्च पेपर का कोर्स बनाएं पहले, ये तो कंप्लीट कर लें जो स्टार्ट किया जनाबे वाला। पावर बीआई का ओवरव्यू भी होगा, मैंने बताया कि टैबल्यू या पावर बीआई में से एक सॉफ्टवेयर हम चुनेंगे और टैबल्यू को मैं ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ फ़िलहाल के लिए। जिनकी इंग्लिश वीक है टेंशन ना लें, हमारा एक कोर्स कल या परसों तक लॉन्च हो रहा है जिसमें ज़ीरो से हम टेंसेज और डायरेक्ट इनडायरेक्ट बोलने का तरीका, इंग्लिश को भी पढ़ना और बोलना सिखाएंगे। So don't worry about that. I know there are many people जिनको इंग्लिश बोलने नहीं आती और इसी वजह से वो इंटरनेशनल क्लाइंट्स को नहीं ले सकते, तो इंशाल्लाह वो कोर्स अपलोड होगा और आप वो देख लेंगे। ओके ले जनाब, यहाँ पे आज के लेक्चर का इख्तिताम हम करते हैं। अपना आप ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। बिलीव मी, आज के लेक्चर का जितना मज़ा मुझे आया है और इसका इसी वजह से मैं एंड एक जोक पे करने वाला हूँ। ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਾਂਗੇ urdu ਦੇ ਵਿੱਚ, और लेट्स सी किस किस को समझ आती है, किस किस को समझ नहीं आती। और अगर ठंडा भी हुआ तो यार एक्सेप्ट करना, पहला दिन है, आप आहिस्ता आहिस्ता मेरे साथ चलेंगे तो ਤੁਹਾਨੂੰ समझ आ जाएगी। एक बंदा ना घर पे मुर्गा ले आते हैं, तो मुर्गा ले आता है तो मुर्गा ज़िबा करने लगता है, तो मुर्गा उड़ के दूसरों की छत पे जाके बैठ जाता है, हमसायों की छत पे। वो बंदे को इतनी भूख लगी होती है, जाके दरवाज़ा खटखटाता है, अंदर से एक आंटी बाहर आती है, उसे कहता है आंटी हमारा ना जो आ, वो क्या उसे कहते हैं आ, सालन ਤੁਹਾਡੀ छत पे बैठा है। सो इसी के साथ ही हम आज के इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। अपना ख्याल रखें, कल नौ बजे एग्जैक्टली यहाँ पे आ जाइएगा। और पेड लोग जो हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जूम का लिंक आपको पहले भेज दिया हुआ है, वहाँ पे ज्वाइन करें within next five minutes. Take care जी, अल्लाह हाफिज़।